नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सब का स्वागत है हमारे इस चैनल में अन्वी मीडिया तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि पाई में ऐसा खास क्या है ये क्यों एक इतना बड़ा सक्सेस हो सकता है आपके मन में भी ये सवाज जरूर होगा कि इस पाई में ऐसा खास क्या है हमारे पास पहले से ही इतने बड़े बड़े क्रिप्टो करंसिज हैं जैसे कि बिटकॉइन हो गया इथीरियम हो गया तो पाई कहां श्रेंड करता है Bitcoin और Ethereum जैसे तिने बड़े-बड़े points ने ऐसी क्या कमी है जो πाई को आरना पड़ा तो दोस्तों ये वीडियो थोड़ा technical हो जाएगा तो उसे थोड़ा ध्यान से सुनेगा तो बात करते हैं Bitcoin और Ethereum की इनकी जो mining है वो एक consensus algorithm के जरी होती है और उस algorithm का नाम है proof of work और जो ये proof of work है ये depend करता है large computational powers की उपर जितनी ज्यादा computational power उतनी ज्यादा आपकी mining की spirit अब बात करते हैं इसकी community पहली बात तो इतनी ज्यादा computational power के लिए उनको large hardware की ज़र्द पड़ेगी बहुत-बहुत बड़े software hardware उनकी ज़रूत पड़ेगी तो आम आजमी की points से तो बाहर ही है mining करने दूसरा देखा जाए तो इसकी जो transactions है वो बहुत slow होती है अगर आप मेंसे कोई bitcoin की transactions करता है तो उन्हें पता ही होगा कि bitcoin transaction करने में कुछ time लग जाता है approximately कहा जाए तो एक आदा घंटा तो लगी ही जाता है और अगर transactions की speed भणानी है तो हमें extra fees देनी पड़ती है और जो तीसरी main problem है वो है कि एक environment के लिए बहुत ही बड़ा concern है अगर पिछले कुछ सालों का data देखा जाए तो bitcoin mining में 3-25 tons carbon emit किया है जो हमारे environment के लिए एक खत्रे की घंटी है अब इन कम्यों को पूरा करने के लिए और भी बहुत coin ना है उन में से एक था ripple और दूसरा था stellar जिसे lumen भी कहा जाता है और ripple के co founder में ही stellar को बनाया है इनका फाइदा ये था कि जो इनकी consensus algorithm है वो bitcoin और ethereum से different थी अब बात करते हैं कि ripple और stellar के algorithms की क्या क्या benefit कि पहली बात तो fast transactions और दूसरा low waste of energy ripple और stellar के coins पहली से ही pre-mind है इसलिए mining करने में कोई जाला energy waste नहीं होती है अब बात करते हैं कि ripple और stellar में क्या difference है इनका main difference इनकी target audience हुए है ripple का main focus large banks और institutions में है ताकि वो easily cross border payments कर सके बहुत ही fast और कम से कम cost में और stellar का main focus था कि एक payment platform देना developing countries या फिर जो underdeveloped countries है ताकि वो easily cross border transactions कर पाए अब बात करते हैं कि इनमें क्या ऐसी कमी रह रही जो पाई गो आना पर है अगर आप थोड़ा बहुत cryptocurrency के बारे में जानते हैं तो cryptocurrency का main motive होता है कि ये fully decentralized है लेकिन stellar और रिपल में सिर्फ फू private nodes ही थे जिसकी वज़ा से ये centralized network है ये decentralized network नहीं है और इसकी audience भी limited है अब इसके बाद आया पाई network इसने उन दोनों टाइप की crypto currencies की limitations देता जैसे bitcoin और ethereum था उसका जो algorithm था वो अच्छा नहीं था और जो stellar और रिपल था इसकी जो nodes थे वो private थे पब्लिक नहीं थे मतलब एक centralized network तो पाई network क्या लेके आया पहली बार तो इसने stellar से उसका algorithm उठाया जो जिसका नाम stellar consensus protocol है और दूसरा जो उसमें कमी थी कि नोर्ज उसमें private थे तो पाई network पब्लिक नोर्ज लेके आया ताकि एक fully decentralized network बन सके और पाई network का जो main audience ह है वो है आम जनता है ताकि आम लोग crypto currency में transaction से कर सके easy लिए तो क्या बस यही खास है पाई network में जड़ा रुकिए क्या आप जानते है most of the cryptocurrencies कि जो intrinsic value है वो 0 हुटी है इनकी value totally depend करती है demand और supply के उपर इनकी अपनी कोई value नहीं लेकिन पाई network is focusing on building intrinsic value by backing up with physical assets and services मतलब कि पाई network focus कर रहा है इसकी एक intrinsic value बनाने में by backing up with other goods और services के साथ अब सवाल यह है कि पाई network intrinsic value कैसे build करेगा इसका जवाब है by making an app store एक app store बनाके जहां पर हम पाई के साथ कुछ भी खरीद या बेच पाई जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस ताह पाई network testing phase में चल रहा है मतलब की phase 2 में चल रहा है जहां पर इसका main focus nodes के deployment में है ताकि एक fully decentralized network बन सके और दूसरा एक app store बिल्ड करने में है जो शायद इस साल के end तक बन जाएगा और दोस्तों मैंने पहले भी बहुत बार अपनी वीडियो में कहा है कि यह अभी exchange में listed है point jacko एक site है जो एक data provide करती है कि कौन सा point कहा लिस्टिड है तो क्योंकि pie और किसी exchanges में जैसे हो गया वहां पर फेक लिस्टिड है इसलिए वह point jacko में शो हो रहा है लेकिन ध्यान रखिए पाई अभी कहीं पर भी लिस्टिड नहीं यह थर्ड फेज में जाकर exchange में लिस्ट होगा तब तक दोस्तों जितना हो सके माइन करो जितना हो सके पाई को लैक करो अगर यह success हो गया तो हम सब की लाइफ बदल देगा यह मौका अपने हाथ से बिलकूल ना गवाए अगर आपने अभी भी जॉइन नहीं किया है तो भाई किसका इंतजार है तो दोस्तों अगर मेरी मेहनत और यह वीडियो अच्छा के लिए के लिए